नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे जब आप अपने घर का कोई भी काम शुरू करते हो अपने घर बनवाने का, और यदि आप सिविल इंजीनियर हो, फ्रेशर्स हो, तो जो है आपके लिए ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कौन से कौन से अलग टाइप के जो ड्राइंग है जो अपने घर का काम करते समय आपको यूज़फुल रहने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते आज का वीडियो। और यदि आप हमारे चैनल पर भी नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकॉन दबा दीजिएगा, ताकि मैं जब भी आपके लिए लेटेस्ट वीडियो लाऊंगा उसकी जानकारी आपको मिलती रहेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला जो ड्राइंग है वो है आर्किटेक्चरल ड्राइंग। उसमें क्या होता है, टोटली हमारे घर का जो है प्लान बनवाया जाता है। प्लान यानी हमारे घर का hall, kitchen, bedroom, toilet, bathroom, staircase और ड्राइंग रूम, उसी के साथ ही गेस्ट रूम, ये सभी रूम जो है वो कहाँ पे अरेंज किए जाते हैं, उसके डायमेंशंस होते हैं, उसी के साथ ही उनके विंडोज़ लोकेशन, डोर लोकेशन, वो सभी उसमें दिया जाता है। उसके साथ वाटर टैंक का पोजीशन, सेप्टिक टैंक का पोजीशन, वो सभी आपको वहाँ पे दिया जाता है आर्किटेक्चरल प्लानिंग में। उसके बाद जो दूसरा वाला ड्राइंग है वो है आरसीसी डिज़ाइन। आरसीसी डिज़ाइन क्या होता है वो तो आपको पता ही होगा। कॉलम और बीम के लोकेशन कहाँ पे देने हैं, फुटिंग का साइज़ क्या देना है, एक्सकेवेशन किस तरह से आपको वहाँ पे करना पड़ेगा, उसके बाद कॉलम के लिए स्टील कितना यूज़ होगा, बीम के लिए स्टील कितना यूज़ होगा, स्लैब के लिए कितना स्टील यूज़ होगा, वो सभी जो डिज़ाइन होता है वो आरसीसी डिज़ाइन में दिया जाता है। उसी के हिसाब से आपको वहाँ पे जो है वर्क करना पड़ता है, यानी उसी साइज़ का स्टील वहाँ पे आपको यूज़ करना पड़ता है, उसी साइज़ का कॉलम वहाँ पे देना पड़ता है, उसी साइज़ का फुटिंग देना पड़ता है। वहाँ पे जो भी वर्क होता है वो आरसीसी डिज़ाइन के हिसाब से आपको करना पड़ता है। ओके, इसलिए वहाँ पे आपको आरसीसी डिज़ाइन की बहुत ही ज़रूरत है। जब भी आप अपने घर का काम करते हो, याद रखिए आरसीसी डिज़ाइन के बिना आपका कोई भी वर्क वहाँ पे नहीं करना है। आरसीसी डिज़ाइन क्यों किया जाता है? क्योंकि हमारे घर का जो भी लोड है वो कितना है, आपका डेड लोड कितना होगा, लाइव लोड कितना होगा, आपका स्ट्रक्चर का लोड कितना है, वो सभी चीज़ें वहाँ पे आपको जो है क्लियर हो जाती है और उस हिसाब से आपको वहाँ पे जो है कॉलम, बीम और टोटली वर्क है उसका डिज़ाइन किया जाता है। इसलिए याद रखिए आरसीसी डिज़ाइन कंपलसरी आपको लेना है। उसके बाद जो आपको ड्राइंग लगने वाला है वो लिंटल का ड्राइंग, यानी लिंटल का जो आपका हाइट है वो कितना देना है, सिल लेवल का हाइट कितना देना है, वहाँ पे लिंटल लेवल की ज़रूरत पड़ती है, सिल लेवल की ज़रूरत पड़ती है, वहाँ पे आपको किस तरह से डिज़ाइन देना है। यदि आपको विंडो में कुछ डिज़ाइन देना होगा आरसीसी का डिज़ाइन, वो भी आपको आरसीसी डिज़ाइन में दिया जाता है। और सिल लेवल किस लिए दिया जाता है? क्योंकि हमारा जो विंडो का जो हाइट है वो सिल लेवल पे डिपेंड रहता है। यदि आप अपने घर में विंडो का जो हाइट पाँच फीट लेना चाहते हैं, छः फीट लेना चाहते हैं, नॉर्मली आपको चार फीट लेना पड़ता है वहाँ पे, लेकिन आप पाँच फीट लेना चाहते हैं, छः फीट लेना चाहते हैं, तो आपको वहाँ पे सभी दिया जाता है डिटेल में। इसलिए लिंटल का ड्राइंग लगेगा।
सी लेवल का ड्राइंग लगेगा, ये भी आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट वाला ड्राइंग है वो है प्लम्बिंग का ड्राइंग, यानी प्लम्बिंग के जो लाइन्स है वो किस तरह से डालने हैं, प्लम्बिंग का आउटलेट कहाँ से देना है, इनलेट कहाँ से देना है, वाटर टैंक कहाँ पे अरेंज करने हैं, वहाँ पे वाटर का फ्लो किस तरह से अरेंज करना है, ड्रेनेज का जो भी सिस्टम है वो किस तरह से अरेंज करना है, वो सभी जो है वो प्लम्बिंग के ड्राइंग में आपको वहाँ पे दिया जाता है। इसलिए प्लम्बिंग का भी ड्राइंग है वो आपके लिए हेल्पफुल रहने वाला है। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट है वह है इलेक्ट्रिशियन का ड्राइंग। इलेक्ट्रिशियन का ड्राइंग है उसमें आपको पूरा डिटेल दिया जाता है, जैसे कि फ़ैन का पोजीशन होगा, इलेक्ट्रिसिटी का जो भी हमारा मेन बोर्ड है, मेन स्विचेस है, उसके बाद जो हमारा सीलिंग के लिए जो लाइट्स आते हैं उसके पोजीशन वहाँ पे दिए जाते हैं, आपका जो गीज़र होगा, उसके बाद हमारा जो भी सोलर पैनल होगा, वो सभी जो डिटेल है वो आपको इलेक्ट्रिशियन ड्राइंग में दिया जाता है। इसलिए याद रखें इलेक्ट्रिशियन का ड्राइंग भी आपको वहाँ पे फ़ायदेमंद रहने वाला है। और याद रखें जब भी आप अपने घर का प्लान फाइनल करते हो, यानी ड्राइंग जो आपका आर्किटेक्चरल प्लान होता है वो फाइनल करते हो, उस वक्त अपने घर का जो है थ्री डी एलिवेशन ज़रूर बनवाएं। थ्री डी एलिवेशन क्यों बनवाना है? क्योंकि उसी हिसाब से आपको जो है अपने घर का काम करना पड़ता है। यदि आपको वहाँ पे कोई भी डिज़ाइन करने हो, कलर का जो भी अरेंजमेंट करना हो, कलर का तो कोई इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता है, वो लास्ट में किया जाता है फिनिशिंग का वर्क, लेकिन आपका जो भी आरसीसी में किया जाता है कुछ डिज़ाइन, कुछ डिज़ाइन जो है वो ब्रिक वर्क में किया जाता है, वो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहता है। इसलिए याद रखें हमारे घर का थ्री डी एलिवेशन जो है वो हमारे घर का काम शुरू करने से पहले हमारे पास होना ज़रूरी होता है। उसके बाद हम देख लेते हैं Working drawing के बारे में। Working drawing क्या होता है, जैसे कि समझ लीजिएगा हमारा डोर है, हॉल का डोर, हॉल का डोर का साइज़ कितना देना है वो आपको पता चलता है Working drawing से। विंडो का साइज़ कितना देना है वो आपको पता चलता है वहाँ से। उसके बाद डोर और विंडो के बीच में आपको कितनी दीवार देनी है वो सभी जो डिटेल है वो आपको वहाँ पे Working drawing में मिलता है। यानी Working drawing उसे इसलिए बोलते हैं क्योंकि उसी हिसाब से आपको वहाँ पे जो है एक्चुअल वर्क करना पड़ता है। इसलिए याद रखिए Working drawing भी वहाँ पे अपने घर का ज़रूर बनवाएं। और उसके बाद हम जान लेते हैं कुछ इंटीरियर के बारे में। इंटीरियर में जो है सबसे पहला जो इम्पोर्टेंट पॉइंट होता है वो अपने घर का होता है Furniture. Furniture की सभी ड्राइंग के हिसाब से ही काम करना पड़ता है, क्योंकि वहाँ पे कुछ आपकी गलतियाँ हो गई तो आपका वहाँ पे मटेरियल का नुकसान होगा और लेबर कॉस्ट भी आपका जो है वो वेस्ट जा सकता है। इसलिए अपने घर का जो भी काम करने वाले हैं वो प्लानिंग के और ड्राइंग के हिसाब से ज़रूर कीजिएगा। उसके बाद जो इम्पोर्टेंट है वो है सीलिंग का ड्राइंग। सीलिंग का यानी क्या होता है, वहाँ पे पीओपी आप करते हो, एक्रेलिक शीट यूज करते हो या Furniture लगाते हो, कोई भी आप वहाँ पे वर्क करते हो, वो ड्राइंग के हिसाब से आप कीजिएगा। तो चलिए एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूँ अपने घर का काम करते समय कौन से ड्राइंग है जो आपको वहाँ पे लगने वाले हैं। सबसे पहला जो है वो आर्किटेक्चरल ड्राइंग, उसके बाद है आरसीसी डिज़ाइन ड्राइंग, उसके बाद है लिंटल लेवल का सील लेवल का ड्राइंग, उसके बाद है थ्री डी एलिवेशन का ड्राइंग, प्लम्बिंग का ड्राइंग, इलेक्ट्रिशियन का ड्राइंग, उसके बाद इंटीरियर में आप वहाँ पे जो है वो Furniture को ड्राइंग, उसके बाद सीलिंग का ड्राइंग, ये सभी जो ड्राइंग है वो आपको अपने घर का काम करते समय बहुत ही फ़ायदेमंद रहने वाले हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। हमने जो आपको इन्फॉर्मेशन दी जो ड्राइंग के बारे में, कौन से कौन से ड्राइंग है उनके बारे में, वो आपको समझ में आए होंगे। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, ताकि ये जो वीडियो है वो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहने वाला है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।